Hello and welcome friends, आज की ये वीडियो टैली फ्राइम की है और टैली फ्राइम में जनल बाउचर में एंट्री पास करना सीखेंगे, इसके पहले भी बता चुका हो जनल बाउचर, लेकिन ये जनल बाउचर जो है confusion काफी कल create हुई की तो इसको लेकर के वीडियो बना रहा हूँ, तो अब debit credit वाला option चालू कर लीजिए और आज आज ये double entry mode में तो आपको debit credit option दिखाई पढ़ने लगे हैं, ठीक है, अब यहाँ करना क्या है, यहाँ पर debit आ रहा है, तो debit किसे करेंगे, debit हमेशा जब भी करेंगे, तो देखिए, जनल बाउचर में entry कौन सी पास की जाती है, जनल बा entries तो एक हो गई, लेकिन इससे हट करके जो entry होती है, वो पास की जाती है, जनल बाउचर में, like tedious, अगर किसी का काटना है, तो वो जनल बाउचर में आप कर सकते हैं, like अगर आपको अपने personal use के लिए कोई सामान खरीना है, तो जनल बाउचर में पास कर सकते हैं, तो यहाँ पर एक personal use के लिए हम सामान खरीते हैं, ठीक है, like मैंने बना रखा है desktop, ठीक है, मैं यहाँ पर कर देता हूँ, alt के साथ C, क्योंकि हम यहाँ पर laptop पर्चेस करने वाले हैं, ठीक है, यह हो गया laptop, अब यह stock item ही है, ठीक है, लेकिन यह है क्या fixed asset है, क्योंकि हम अपने personal use के यह है 45,000 उपर ठीक है, ठीक है, तो यहाँ लिख दिया 45,000 इस तरीके से, अब यहाँ पर credit आ रहा है, credit किसे करें, तो credit जब भी होगा, तो कोई creditor party होगी, मैं आपको laser भी लगा के दिखा देता हूँ, like कहाँ पर कर दिया मैंने, गवरो, यह दिखिए, यह गवरो कर दिया यह हो गया, तो यहाँ पर यह entry इस तरह से करके पास हो जाएगी, अब यहाँ पर दिखिए, on account आ रहा है, ठीक है, चुकि हमारा new bill है, तो हम यहाँ new reference करके, और इस तरीके से, इसे entry को पास कर लेंगे, तो यह entry पास हो जाएगी, और यहाँ पर जब भी इस entry को देखना तो यहाँ पर हम देख सकते है, easily, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है, यह laptop वाली entry जो थी, वह हमारी entry थी, आप देख सकते हैं, यह किस तरह से entry हमने पास की है, ठीक है, तो यह नया laptop खरीदा है, इसलिए reference दे दिया हमने इसको, new reference, तो I hope कि यह बात समझ में आई कि यह entry कैसे पास करनी है, अगर वीडियो अच्छी लगे तो इसे share करें, thank you for watching this video.